हेलो फ्रेंड, आप सब कैसे हैं? देखिए, आज दही वड़ा चाट बनाई हूँ। बहुत ही टेस्टी चाट बनी है। देखते ही आपको बनाने का मन करेगा। दही वड़ा बनाने के लिए एक कटोरी दाल लिए हैं। दाल को पहले अच्छी तरीके से धो लिए थे। आठ से दस घंटा फूलने के लिए छोड़ दिए हैं। दाल हमारी फूल गई है। अब एक मिक्सर जार लेंगे, उसमें डालकर पीस लेंगे। देखिए, इस तरीके से पेस्ट बना लेंगे। पेस्ट के एक बर्तन में निकाल लेंगे। दाल का पेस्ट का अच्छी तरीके से फेंटेंगे। इस तरीके से अगर फेंट कर दही वारा बनाएँगे तो बहुत ही टेस्टी दही वारा बनेगी और फूली फूली बनेगी। अगर हमारी वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी फ्रेंड तो वीडियो को लाइक करिएगा। देखिए दाल हमारी हल्के हो गई है, अब इसको हम पानी में डालकर चेक करेंगे। ऊपर जब तैरने लगे तो समझ जाएँ कि दही वारा का बैटर तैयार हो गई है। हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करिएगा। दही वारा को फ्राई कर लेंगे। पहले से कढ़ाई में तेल डाली हुई थी। देखिए कितनी फूली फूली दही वारा बनी है। इसी तरीके से सारे दही वारे बना लेंगे। दही वारे के बैटर में थोड़ी सी काली मिर्च डाल दें और थोड़ा सा नमक डाल दें। तो आप सूखे भी खा सकते हैं। सूखे भी खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। जब हम दही वारा बनाते हैं तो आधा दही वारा तो सब सूखे सूखे ही खा जाते हैं दही के बिना। देखिए कितना फूल गई है, फूल के दम डबल हो गए हैं। इस तरीके से मैं हाथ से निकाल रही हूँ, आप नहीं निकालें, क्योंकि अभी ठंडी में उतना ज़्यादा गर्म नहीं होती है, इसलिए निकाल रहे हैं। हम सबको तो आदत हो गई है बनाने के लिए, क्योंकि हाथ में ज़्यादा गर्म नहीं लगता है बनाते बनाते। देखिए दही वारा सब डबल हो गए हैं फूल कर। दही वारा को लटते पलटते तल लेंगे, सुनहरे होने तक तलेंगे। दही वारा को एक प्लेट में निकाल लेंगे। ठंडा होने के बाद इसको दही चाट बनाएँगे। इस तरीके से सजा लें। जितना भी आपको दही वारा का चाट बनाना है, दही को अच्छी तरीके से पहले फेंट लेंगे। इस तरीके से दही वारा पर डाल देंगे। एक बार दही चाट बनाकर इस तरीके से खाएँगे, बहुत ही टेस्टी लगेगी। फिर इमली की चटनी डाल देंगे।
अगर होटल में इस तरीके से खाने जाएँगे तो कम से कम सौ रुपये प्लेट से कम नहीं मिलेगी। फिर हरी चटनी डालेंगे। घर में कितना कम सामानों से जल्द बन जाने वाली है। गारंटी है कि अगर एक बार आप ये बना लिए तो आपको बार बार बनाने का मन करेगा। देखिए, देखने में ही कितना खूबसूरत लग रहा है तो खाने में कितनी टेस्टी लगेगी। तो तीन पापड़ी डाल देंगे इस तरीके से तोड़कर। पापड़ी डालकर बनाने से और टेस्टी बनेगी। थोड़ी सी काला नमक डालेंगे, थोड़ी सी चाट मसाला डालेंगे, थोड़ी सी जीरा पाउडर डालेंगे, कुछ अनार के दाने भी डाल देंगे। इस तरीके से बनाकर खाइएगा और कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा कि कैसी बनी है। देखकर किसको किसको बनाने का मन कर रहा है, एक बार ज़रूर कमेंट करके बताएँ। थोड़ी सी बारीक वाली सेव डाल देंगे। देखिए चाट हमारी तैयार हो गई है बनकर। कितना बढ़िया बनी है।